हेलो एवरीवन, मेरा नाम तुषार तुषार भारद्वाज और ये आपका अपना फेवरेट चैनल ScienceWorld. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं class 10 biology का एक चैप्टर heredity and evolution की कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स। हालांकि इस पर एक पार्ट फर्स्ट वीडियो भी जा चुकी है, उसमें भी हमने कुछ इंपॉर्टेंट Terminology को डिस्कस किया था, लेकिन कुछ और इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स के साथ। Number first, sex determination. Sex determination एक वो मैकेनिज्म है, एक वो प्रोसेस होता है जिसकी मदद से sex of a child is being determined at the time of fertilization. तो फर्टिलाइजेशन के समय पर जो सेक्स होता है बच्चे का वो फाइंड आउट किया जाता है। इस मैकेनिज्म को सेक्स डिटर्मिनेशन कहते हैं। इसी मैकेनिज्म का एक और नाम भी होता है X X X Y mechanism. X X X Y mechanism. Next number second, DNA. देखिए DNA अपने आप में यहां पर तो एक टर्म के रूप में हमें समझना है, छोटा सा introduction लेना है, लेकिन DNA पर तो जितनी भी बात की जाए उतनी कम ही रह जाती है। जेनेटिक्स आधारित है किस पर? DNA पर। देखिए DNA के लिए स्टार्टिंग में तो बड़ी ही समस्या चल रही थी। बहुत सारे साइंटिस्ट ये क्लियर करना चाह रहे थे कि भाई DNA ट्रांसफ़र होता है या प्रोटीन ट्रांसफ़र होती है, ठीक है, लेकिन इस पर फिर फाइनल एक रिजल्ट आया। हार्शी एंड चेज हमारे वो महान साइंटिस्ट थे जिन्होंने एक बात को क्लियर किया कि भाई DNA ही ट्रांसफ़र होता है, प्रोटीन ट्रांसफ़र नहीं होती है। उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया जिसको ब्लेंडर एक्सपेरिमेंट के नाम से जाना जाता है, क्योंकि उन्होंने किचन में यूज होने वाले एक जनरल इंस्ट्रूमेंट, जनरल अप्लायंस का इस्तेमाल किया था और वो है मिक्सर, ठीक है, मिक्सी जिसको बोलते हैं, ठीक है, जनरली। तो खैर DNA ट्रांसफर होते हैं, बात तो क्लियर हो गई। अब दूसरी तरफ DNA heredity मटेरियल है या नहीं है, DNA जेनेटिक मटेरियल है या कुछ और चीज है जो जेनेटिक मटेरियल है, इस चीज को लेकर कंफर्मेशन जो आई थी उसके लिए रिस्पॉन्सिबल जो साइंटिस्ट थे फ्रेडरिक ग्रिफिथ, मैक्लियोड, मैककार्टी। तो ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट की लिस्ट है जिन्होंने DNA के बारे में बताया कि भाई यही है जेनेटिक मटेरियल। स्ट्रक्चर ऑफ DNA के लिए वॉटसन एंड क्रिक का नाम आता है। तो कुछ ऐसे सिलेक्टेड साइंटिस्ट की लिस्ट है जो आपको इस चैप्टर में क्लियर होती है। लेकिन चलिए ये सारी बात तो ठीक है, लेकिन DNA एक्चुअल में है क्या? डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, ये DNA की फुल फॉर्म होती है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड।
DNA और प्रोटीन के मिलने से क्रोमोसोम बनता है। प्रोटीन कौन सी? Histone protein. अब DNA क्या है? DNA एक ऐसा heredity मटेरियल है जो कैरेक्टर को कोड करता है। लेकिन कैसे? DNA का जो स्मॉलेस्ट सेगमेंट है, जिसको हम क्या बोलते हैं, DNA की यूनिट भी कह सकते हैं, बल्कि आप heredity यूनिट के नाम से बोल सकते हैं, वो है जीन। पर जीन कहाँ होते हैं? DNA पर। या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं बहुत सारे जीन, हर एक जीन हर एक अलग-अलग कैरेक्टर को कोड करता है और इनकी जो जीन्स की सीक्वेंस होती है उसके मिलाने से जो लेंथ कवर होती है उसी को हम क्या बोलते हैं? DNA कहते हैं। सारी इंफॉर्मेशन एक स्ट्रक्चर जिसमें समाई रहती है उसको DNA कह सकते हो आप। सिंपल भाषा में, बिल्कुल इजी डेफिनेशन। और DNA की फुल फॉर्म क्या होती है? Deoxy ribose nucleic acid. DNA भी कई फॉर्म में पाया जाता है, कई रूपों में पाया जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं? Polymorphism of DNA, polymorphic DNA, जिसमें पांच तरह की पॉसिबिलिटी होती हैं, A DNA, B DNA, C DNA, D DNA। अब आप सोच रहे होंगे ई DNA, पर ई DNA नहीं होता, जेड DNA। ये पांच प्रकार का DNA होता है जिसको हम क्या बोलते हैं? पॉलीमॉर्फिज्म इन DNA, ठीक है, या polymorphic DNA। अब इन पांच में से ह्यूमन में कौन सा पाया जाता है, उसके लिए नाम आता है बी फॉर्म ऑफ DNA। कौन सा? B form of DNA. Clear? तो DNA क्या है? एक heredity मटेरियल है, एक जेनेटिक मटेरियल है जिसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन कोडेड रहती है। कैसे? हर एक अलग-अलग इंफॉर्मेशन के लिए अलग-अलग रिस्पॉन्सिबल जीन होता है। एक कैरेक्टर को एक जीन कोड करता है और जीन की सीक्वेंस के मिलने से जो फाइनल स्ट्रक्चर तैयार होती है वही DNA. बहुत सारे जीन होते हैं, ठीक है। चलिए खैर, टर्म क्लियर हुई आपको, DNA क्या है। नेक्स्ट, sex chromosome. ये जैसे बच्चों का गेम होता है ना, जीरो कांटे वाला, वो चीज नहीं है। ये किसका सिंबल होता है? क्रोमोसोम का। मैंने यहाँ पे शॉर्ट में लिख दिया, आप अदरवाइज पूरा नाम लिखिएगा, sex chromosome. सिंबल डालना चाहे डाल सकते हैं आप। sex chromosome क्या होता है? देखिए, वैसे तो ये जो करीब चार या पांच टर्म है, नंबर थर्ड, नंबर फोर, फाइव, सिक्स और सेवन और एट, ये सारी टर्म मिली जुली हैं। तो इसमें आपको क्या करना है, एक क्रोमोसोम का पूरा पैटर्न सा याद रखना है, है ना, उसको थोड़ा अच्छे से समझ लेना है क्रोमोसोम के पैटर्न को, और उसके जरिए ये सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी। चलिए एक एक करके समझते हैं ना। sex chromosome, देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एक बार क्रोमोसोम्स की। ह्यूमन में 46 क्रोमोसोम होते हैं। कितने होते हैं? 46 क्रोमोसोम होते हैं। अगर आप बात करते हैं मेल बॉडी की या फिर आप बात करते हैं फीमेल बॉडी की, तो दोनों में ही 46 46 क्रोमोसोम पाए जाते हैं। ठीक है, मैं यहां पर अलग अलग लिख देता हूं इसको, 46 क्रोमोसोम, ठीक है।
ये मेल बॉडी के लिए बात चल रही है और ये फीमेल बॉडी के लिए। ये भी सिंबल्स है, ये मेल के लिए यूज किया जाता है और ये फीमेल के लिए, ठीक है। यहां पर ऐसे पार्टीशन कर देते हैं। मेल बॉडी में जो 46 क्रोमोसोम होते हैं, या फिर आप कह सकते हैं 23 पेयर, सेम यहां पर भी 23 पेयर क्रोमोसोम, लेकिन 23 पेयर में से मेल बॉडी के केस में 22 पेयर क्रोमोसोम मतलब 44, ये जो होते हैं ना वो एक्स एक्स होते हैं। क्या होते हैं? एक्स एक्स, ठीक है। तो 22 पेयर क्रोमोसोम एक्स एक्स वाले होते हैं। अगर आप टोटल करते हैं तो कितने बैठता है? 44 नंबर, ठीक है। तो 44 क्रोमोसोम, 44 क्रोमोसोम एक्स एक्स वाले होते हैं, लेकिन जो ट्वेंटी थर्ड पेयर है, कौन सा पेयर? ट्वेंटी थर्ड पेयर या फिर वन पेयर बोलेंगे हम, है ना, क्योंकि 22 पेयर यहां पर हो गए, एक पेयर ही हो गया, टोटल करेंगे तो 23 पेयर बन जाएंगे और 23 पेयर क्रोमोसोम पाए जाते हैं अगर आप पेयरिंग के नंबर को लेकर बताना चाह रहे हैं, या फिर 46 क्रोमोसोम होते हैं। तो 22 पेयर, 22 पेयर तो हमारे पास कितने हुए? 44, टोटल बैठता है नंबर एक्स एक्स वाले, है ना। लेकिन वन पेयर जो क्रोमोसोम मिलता है, वन पेयर मतलब टू क्रोमोसोम, तो वो क्या सिंबल होता है उसका, लास्ट वन पेयर का? एक्स और वाई। क्लियर हुआ? ये तो बात थी मेल बॉडी के लिए, लेकिन अगर आप इसी तरह से एक पैटर्न बनाते हैं फीमेल बॉडी का, तो वहां पर 22 पेयर क्रोमोसोम कौन से, कितना, कितना नंबर बैठता है? 44। ये एक्स एक्स और जो वन पेयर बचता है, वन पेयर क्रोमोसोम, हालांकि मैं इसको कंबाइन भी लिख सकता, लेकिन मैं आपको इससे कंपेयर करके दिखा रहा हूं ना, बिल्कुल आसानी से डिफरेंस क्लियर हो जाएगा आपको। मतलब number of two chromosomes X X. तो आप ध्यान से देखेंगे कि भाई 22 पेयर तो दोनों में सेम है, लेकिन जो 23वां पेयर होता है, जो ट्वेंटी थर्ड पेयर है, मतलब सिंगल पेयर जो होता है, उसको लेकर डिफरेंस बना हुआ है, ठीक है। यहां पर एक्स वाई है और यहां पर एक्स एक्स है। तो अगर टोटल बात करते हैं तो फीमेल बॉडी में 46 क्रोमोसोम मतलब 23 पेयर, ठीक है, जिसका मतलब क्या वो 46 क्रोमोसोम, वो क्या है? एक्स एक्स वाले, सब, सब एक्स एक्स वाले।
लेकिन जो मेल बॉडी की आप बात करेंगे तो वहां पर बताएंगे कि भाई 45 क्रोमोसोम, 45 क्रोमोसोम एक्स और लास्ट सिंगल वो वाई क्रोमोसोम। लेकिन क्रोमोसोम चलता है पेयर नंबर में, इसीलिए 22 पेयर तो क्या होते हैं हमारे पास, एक्स एक्स होते हैं, लेकिन जो 23वां पेयर है, मतलब जो सिंगल पेयर बचता है, उसमें टोटल कितने होंगे, दो क्रोमोसोम, वो क्या होता है, एक्स वाई सिंबल। ठीक है, क्लियर हुआ। तो 23वें पेयर में डिफरेंस है और उसी डिफरेंस की वजह से दोनों बॉडीज को बिल्कुल अलग-अलग, या आप डिफरेंस इजीली देख सकते हैं कि भाई बॉडी में अंतर होता है, बॉडी स्ट्रक्चर में, बॉडी की फंक्शनिंग में और बॉडी की कैपेसिटी में भी, साथ में जो नेचर होती है, बहुत सारी चीजें अलग होती हैं सिर्फ एक क्रोमोसोम के अलग होने की वजह से। और वो कौन से पेयर में डिफरेंस आता है, 23वें पेयर में। ठीक है, तो ये आपने एक क्रोमोसोम की सेपरेट लिस्ट समझ ली है कि भाई कैसे क्या, आ, इसमें स्ट्रक्चर होती है, कि इसमें कैसा मिलता है, मेल बॉडी के अंदर कैसा है, फीमेल बॉडी में कैसा है, ये सब। अब sex chromosome क्या है और ऑटोसोम क्या है, ये दोनों ही पॉइंट हमारे यहां से बहुत आसानी से क्लियर हो जाएंगे आपको। देखिए किस तरीके से। sex chromosome का मतलब होता है जो डिफरेंस क्रिएट करता है, है ना, मेल बॉडी में और फीमेल बॉडी में। तो 22 पेयर तो सेम होते हैं क्रोमोसोम, है ना, तो उसे हम क्या बोलते हैं, ऑटोसोम। क्लियर हो गया, एक टर्म हमारी यहीं से कवर हो गई। तो ऑटोसोम वो नंबर ऑफ क्रोमोसोम है जो मेल बॉडी और फीमेल बॉडी में सेम पाया जाता है, 44 क्रोमोसोम, 44 क्रोमोसोम, या फिर आप बोलेंगे क्योंकि पेयर्स में बोलना ज्यादा बेस्ट है, 22 pair of chromosome are called autosomes. ठीक है, ठीक। अब नेक्स्ट sex chromosome क्या है, तेईसवां पेयर, तेईसवां जो पेयर होता है नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स को लेकर जब आप बात करते हैं तो उसी में डिफरेंस पाया जाता है मेल बॉडी और फीमेल बॉडी में। तेईसवां पेयर अलग अलग होता है, मेल बॉडी में एक्स वाई होता है और फीमेल बॉडी में एक्स एक्स होता है। ठीक है, उसी को हम क्या बोलते हैं, sex chromosome. तो ये सेम को रिप्रेजेंट करता है और ये डिफरेंट को रिप्रेजेंट करता है। sex chromosome का नंबर वन पेयर चलेगा और ऑटोसोम वाली लिस्ट में 22 पेयर चलता है। ठीक है, क्रोमोसोम्स का। तो चार डेफिनेशन आपको क्लियर हो गई होंगी। सेक्स डिटर्मिनेशन क्या है, DNA क्या है, sex chromosome किसे कहते हैं और autosomes क्या होते हैं। ठीक, अब मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि करीब नंबर एट तक सारी टर्म्स हमें इसी फ्लो चार्ट से क्लियर हो जाएंगी। अब देखिए जरा कैसे। heteromorphic, थोड़ी देर के लिए आप हेट्रो वर्ड पे फोकस कीजिए।
हेट्रो का मतलब होता है अलग अलग, डिफरेंट। होमो का मतलब होता है सेम, मॉर्फिक का मतलब होता है स्ट्रक्चर, जैसे मॉर्फोलॉजी आपने नाम सुना होगा, है ना, संरचना, ठीक है। तो heteromorphic जिसमें अलग अलग स्ट्रक्चर, शेप, साइज ये सब देखा जाए, है ना, तो हेट्रो कंडीशन। होमो कंडीशन मतलब सेम, जब आप क्रोमोसोम्स के नंबर्स में सिमिलरिटी देखते हैं साइज को लेकर और शेप को लेकर, मेन दो चीज। अब सोचिए होमोमॉर्फिक में आप किसका एग्जांपल लेंगे और heteromorphic में किसका एग्जांपल लेंगे। heteromorphic मतलब अलग अलग, है ना, तो heteromorphic कंडीशन किसमें मिल रही है, यहां पर तो हेट्रो की कंडीशन ही नहीं है, सारे क्रोमोसोम सेम चल रहे हैं, है ना। बल्कि 23, ये तो मैंने आपको अलग अलग समझाने के लिए बता दी ताकि कंपेयर हो सके, ये 22 पेयर 22 पेयर 1 पेयर 1 पेयर इस तरीके से। अदरवाइज ये तो 23 पेयर क्रोमोसोम्स जो होते हैं पेयर में, है ना, वो सारे सेम ही होते हैं ना। तो 46 के 46 क्रोमोसोम यहां पर तो क्या है, एक्स एक्स वाले ही हैं सब, है ना। तो यहां तो हेट्रो का केस ही नहीं है। तो हेट्रो का केस कहां मिलेगा आपको, वो मिलेगा आपको मेल बॉडी वाले कंडीशन में, ठीक है। तो heteromorphic जो कंडीशन मिलती है वो किसमें मिलती है, मेल बॉडी में, क्योंकि क्रोमोसोम का नंबर, क्रोमोसोम की जो स्ट्रक्चर होती है उसमें आपको कुछ डिफरेंस देखने को मिलता है, एक्स वाले भी हैं तो वाई वाले भी हैं। तो heteromorphic वाली कंडीशन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स की वो कहां देखने को मिलेगी आपको, सिर्फ और सिर्फ मेल बॉडी वाले केस में। लेकिन फीमेल बॉडी में होमोमॉर्फिक कंडीशन देखने को मिलती है। तो जब क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर, साइज और शेप को लेकर सब सेम दिखाई पड़ती है तो वो कौन सा केस है, वो है फीमेल बॉडी वाला, ठीक है। तो यहां पर सेम टाइप के गैमेट्स का जिक्र आता है फीमेल बॉडी वाले केस में। जितने भी गैमेट्स वगैरह बनेंगे तो वो सभी क्या होंगे, सेम टाइप के होंगे, लेकिन यहां पर अलग-अलग तरह की पॉसिबिलिटी होती है, ठीक है। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। तो मैं आपको आ, थोड़ा याद रहे इस वजह से यहाँ पर सिंबल्स डाल देता हूँ। होमोमॉर्फिक कंडीशन किस में है, फीमेल बॉडी वाले केस में, ठीक है। और heteromorphic कंडीशन किस में है, मेल बॉडी वाले केस में, ठीक। अब नेक्स्ट नंबर सेवन और नंबर एट, ये भी इसी स्ट्रक्चर से निकल कर आने वाली है, heterogamete और होमोगैमेट। आप एक बात सोचिए, जब सारे क्रोमोसोम सेम हैं, एक्स एक्स वाले ही हैं, 46 के 46 क्रोमोसोम एक्स एक्स हैं, तो फिर यहां पर गैमेट्स की variation के तो चांस ही नहीं बनते हैं, है ना। तो होमोगैमेटिक कंडीशन चलती है, सारे गैमेट सेम ही होंगे, तो हम उसे क्या बोलेंगे, होमोगैमेटिक।
यहां पर फीमेल के लिए सिंबल डाल देते हैं, ठीक है ना, थोड़ा ध्यान रहेगा आपको उससे, क्योंकि स्ट्रक्चर देखते ही आपको याद आ जाएगा कि हाँ भाई अच्छा फीमेल का साइन यहाँ पर बना है, मतलब फीमेल बॉडी से रिलेटेड टर्म है ना, होमोगैमेटिक, सेम गैमेट। लेकिन हेट्रोगैमेटिक का केस किसमें देखा जाएगा, और वो है मेल बॉडी का। अब लेते हैं हम नंबर नाइन, variation. देखिए आपने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, है ना, तो जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है उसमें बदलाव नहीं आता है, बहुत माइनर चेंज आता है, वो भी एनवायरनमेंट बेसिस पे, है ना, सराउंडिंग के अकॉर्डिंग। बाकी जेनेटिक बेसिस पर तो कोई variation आता नहीं है, है ना, क्योंकि सिंगल बॉडी से ही यंग वन की फॉर्मेशन हो जाती है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाले केस में। लेकिन जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, दो बॉडी का इन्वॉल्वमेंट होता है और एक नई बॉडी का जन्म होता है, ठीक है। तो एक बॉडी में कुछ कैरेक्टर, दूसरी बॉडी में कुछ कैरेक्टर, जब मिक्सिंग होती है तो एक नई फॉर्मेशन देखी जाती है जिसमें दोनों के कैरेक्टर ट्रांसफर होते हैं और नए नए कैरेक्टर भी बनते हैं, जिसके लिए एक टॉपिक भी है हालांकि रिकॉम्बिनेशन, है ना। तो हालांकि ये आ, जो टॉपिक है डिटेल में क्लास ट्वेल्थ में आपको मिलेगा। तो फिलहाल के लिए आप याद रखिए कि भाई variation का मतलब क्या है। Variation एक ऐसा प्रोसेस जो बदलाव को बताता है, जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाले ऑर्गेनिज्म, ठीक है, ऐसे ऑर्गेनिज्म में असेक्सुअल रिप्रोडक्शन चलता है, उनमें तो नहीं होता है, है ना, सिर्फ एनवायरमेंटल बेस पे माइनर सा चेंज आता है, वो भी नेग्लिजिबल। लेकिन जेनेटिक बेसिस पर नहीं आ पाता है, रिप्रोडक्शन बेसिस पर नहीं आ पाता है, क्योंकि वहां पर असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, एक ही बॉडी के जरिए नई बॉडी का जन्म हो रहा है, ठीक है। लेकिन फिर variation आएगा किसमें, सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म में। तो आपने ध्यान रखना है कि variation मेनली किसमें देखा जाएगा, ऐसी प्रजाति में, ऐसी स्पीसीज में जिनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोसेस चलता है। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोसेस का मतलब क्या है भाई, दो बॉडी का इन्वॉल्वमेंट और एक यंग वंस की फॉर्मेशन, एक न्यू वन की फॉर्मेशन, जिसमें दोनों के कैरेक्टर आते हैं, कुछ कैरेक्टर मॉडिफाइड होकर भी आते हैं, ठीक है। तो variation का मतलब होता है बदलाव, चेंजेस। अब चेंजेस किसी भी वजह से हो सकते हैं। एक पैटर्न तो मैंने आपको बताया रिप्रोडक्शन वाले प्रोसेस के जरिए। कई बार क्या होता है सराउंडिंग के अकॉर्डिंग भी चेंजेस आते हैं, है ना, जिसमें आप कुछ टॉपिक जोड़ सकते हैं, एक्वायर्ड कैरेक्टर, इनहेरिटेड कैरेक्टर, ये भी दो टर्म बन सकती है, पर लेकिन ये जो टर्म्स हैं ये variation में एक्सप्लेन हो जाती हैं, इसलिए मैंने उसको अलग से नंबर नहीं डाला है। तो एक्वायर्ड कैरेक्टर और इनहेरिटेड कैरेक्टर, जो आप सराउंडिंग में जो भी बदलाव आते हैं उसकी वजह से अपने अंदर चेंजेस क्रिएट करते हैं, वो सब क्या होते हैं, एक्वायर्ड कैरेक्टर होते हैं। और इनहेरिटेड क्या होते हैं, जो पेरेंट्स से बच्चों में ट्रांसफर हो रहे हैं, ठीक है, और वो भी किसमें, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें। खुद ह्यूमन में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोसेस चलता है, क्लियर।
इसलिए तो evolution होता जा रहा है ह्यूमन का। तो variation क्लियर हुआ आपको। Variation मतलब बदलाव। और variation से एक और फायदा भी है, एक नई प्रजाति का भी जन्म होता है पुरानी प्रजाति से। आपने बल्कि स्पेसिएशन का डिफाइन सुना होगा। हमारी जो एक पार्ट फर्स्ट वीडियो जा चुकी है Terminology को लेकर क्लास टेंथ के heredity and evolution chapter पर, जिसमें हमने काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन डिस्कस की थी। तो आपने उन डेफिनेशन को अच्छे से समझा होगा। अगर बाई चांस आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिलेगा, आप उसको एक बार ज़रूर देखिएगा। तो सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स आपको क्लियर हो जाएंगी और पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड को मिलाकर, ठीक है। तो स्पेसिएशन क्या होता है, एक वो प्रोसेस होता है जिसमें एक नई प्रजाति का जन्म होता है। पर लेकिन वो प्रजाति कहाँ से आई? पुरानी जो प्रजाति होती है ना, जो प्री एग्जिस्टिंग स्पीसीज होती है, उसमें लगातार बदलाव, बदलाव समझ रहे हैं ना, variation. तो पुरानी स्पीसीज में लगातार चेंजेस होता रहता है और जब वो चेंजेस बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो जाते हैं, दो जनरेशन में, पांच जनरेशन में, दस में, भाई दो चार पांच में नहीं होता है काम, ये हजारों लाखों जनरेशन लग जाती हैं, ठीक है। चेंजेस जब कंटिन्यूएशन में बने रहते हैं, चेंजेस जब लगातार हर जनरेशन में इकट्ठे होते चले जाते हैं, तो कई सौ जनरेशन के पास आउट होने के बाद फाइनली जो स्पीसीज होती है उसको हम बोलते हैं कि भाई ये स्पीसीज मॉडिफाई हो चुकी है। और खुद ह्यूमन का evolution ऐसे ही हुआ है। तो variation एक वो टर्म जो मदद करती है एक नई प्रजाति के बनने में पुरानी उपस्थित प्रजाति से। लेकिन ये variation लगातार जब आते रहते हैं, इकट्ठे होते रहते हैं, तो तब जाकर ये काम हो पाता है और इस काम में बहुत लंबा समय लगता है, ठीक है, कई सौ कई हजार जनरेशन लग जाती हैं। और इस पूरे प्रोसेस को क्या बोलते हैं, evolution. तो evolution भी इसी से जुड़ जाता है, ठीक ठीक है। तो variation आपको क्लियर हो गया है। अब नेक्स्ट, natural selection. देखिए दो तरह से सिलेक्शन होता है, एक होता है आर्टिफिशियल सिलेक्शन, एक होता है natural selection. Natural selection में क्या होता है, नेचर सेलेक्ट करती है कि भाई ये स्पीसीज जिंदा रहेगी क्योंकि ये सराउंडिंग के अकॉर्डिंग अपने अंदर बदलाव कर रही है, है ना। आसपास सराउंडिंग एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग जो भी स्पीसीज अपने अंदर धीरे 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 चेंजेस करती रहती है तो वो टिकी रहती है, वो स्पीसीज धीरे धीरे मॉडिफाई होती रहेगी और उसको टिकने की परमिशन मिल पाती है। लेकिन वो स्पीसीज या वो स्पीसीज के मेंबर्स जो सराउंडिंग में आने वाले बदलाव के अकॉर्डिंग, चेंजेस के अकॉर्डिंग अपने अंदर चेंजेस नहीं करते हैं, तो वो स्पीसीज धीरे धीरे एलिमिनेट होने लगती है। और ह्यूमन में जो evolution हुआ है वो इसी वजह से, क्योंकि सराउंडिंग के अकॉर्डिंग बदलाव आता गया।
तो ह्यूमन का एक तरह से आप ये नहीं कह सकते इवोल्यूशन फुल्ली हो चुका है, पर हाँ काफी हद तक हो चुका है। ठीक है, तो क्लियर हुआ आपको। तो आज की जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन थी वो हमने समझी, करीब 10 इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। सेक्स डिटर्मिनेशन एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सेक्स डिटर्मिनेशन में हमने समझा कि भाई एक ऐसा मैकेनिज्म जिसको हम X X X Y mechanism के नाम से भी जानते हैं, और इसमें होता क्या है कि फर्टिलाइजेशन के टाइमिंग पर आप sex of a child determine कर सकते हैं एक फ्लो चार्ट के जरिए। ठीक है, नेक्स्ट DNA. DNA के बारे में हमने समझा कि कौन से ऐसे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने ये बताया कि भाई DNA ही ट्रांसफर होता है, प्रोटीन ट्रांसफर नहीं होती है। ब्लेंडर एक्सपेरिमेंट किसको कहते हैं, ये भी हमने क्वेश्चन आज की इस वीडियो में क्लियर किया। एक और हमने एक चीज क्लियर की, भाई polymorphic DNA क्या है, है ना, हमारे अंदर कौन सी फॉर्म वाला DNA पाया जाता है, ए बी सी डी और जेड में से, ये भी क्वेश्चन हमने क्लियर किया। साथ ही हमने एक और क्वेश्चन क्लियर किया कि स्ट्रक्चर ऑफ DNA किसने बताई, कौन से साइंटिस्ट थे, किसने बताया कि heredity मटेरियल DNA है। ये सारी चीजें हमने सेकंड पार्ट में कवर की। Next sex chromosome, sex chromosome, autosomes, heteromorphic, homomorphic, heterogametic, homogametic, ये थोड़ा कंफ्यूज करने वाले टर्म्स हैं, इनको हमने क्लियर किया एक डायग्राम के जरिए। ठीक है, फ्लो चार्ट भी कह सकते हैं आप इसको। तो डायग्राम के जरिए आपने इसको कवर किया, जिसमें हमने कुछ सिंबल्स का सहारा लिया, इधर फीमेल बॉडी, इधर मेल बॉडी, है ना, कि भाई कितने क्रोमोसोम होते हैं, गैमेट्स सेम टाइप के ही होते हैं, क्या उसमें कुछ variation होता है, कुछ बदलाव होता है, या कुछ टाइप होते हैं गैमेट के भी। हमने समझा कि भाई फीमेल बॉडी के अंदर तो सेम ही टाइप के गैमेट होते हैं, लेकिन यहां पर अलग अलग प्रकार के गैमेट होते हैं, दो टाइप के गैमेट होते हैं, जिसकी वजह से हमने नाम रखा हेट्रोगैमेटिक। ये सिंबल मैंने डाल दिया आगे मेल बॉडी का। ठीक है, फिर हमने समझा variation है क्या, क्या variation से कुछ फायदा होता है या फायदा नहीं होता। तो हमने समझा भाई फायदा होता है। स्पीसिएशन, स्पीसिएशन तभी हो पाता है, स्पीसिएशन मतलब formation of new species from pre existing one, वो तभी पॉसिबल है जब variation हुआ होगा, और वो भी एक दो जनरेशन नहीं, कई हजार जनरेशन तक। ठीक है, ह्यूमन का evolution खुद उसका एक रिजल्ट है, अच्छा खासा प्रूफ है। ठीक है, क्योंकि variation नहीं होता तो कुछ नहीं। भाई आप सोचिए ना, आसपास आपको पता है आज के टाइमिंग में आ, काफ़ी ज़्यादा एजुकेशन में कंपटीशन आ गया है। अगर आप अपनी वही पुरानी नॉलेज लिए घूमते रहेंगे, उसको अपडेट नहीं करेंगे, variation नहीं करेंगे, तो क्या आगे पहुंच पाएंगे? बिल्कुल नहीं पहुंच पाएंगे। ठीक है, तो आपको रेगुलर अपनी नॉलेज को अपडेट करना है, नए नए डेटा को कलेक्ट करना है। जब डेटा भरता रहेगा ना, भरता रहेगा, तो एक समय ऐसा आएगा कि आपके पास पूरा भंडार इकट्ठा हो जाएगा, तो आपके पास एक मैसिव नॉलेज होगी। कोई भी सब्जेक्ट हो, कोई भी जो आपका इंटरेस्ट है उसको लेकर, पर आप रेगुलर उसको पढ़ते रहिए, जो भी आपका सब्जेक्ट है और जो भी आपकी फील्ड है, तो आप उस फील्ड में अगर आगे बढ़ना चाहते हैं, अगर आप अपने वही पुराने टॉपिक लिए घूमते रहेंगे कि भाई हमने तो एक बुक पढ़ ली है, बात खत्म हो गई है, तो उससे कुछ नहीं होगा।
चीजों को पढ़िए, बुक से पढ़िए, गूगल से पढ़िए या वीडियोस के जरिए समझिए, कैसे भी पढ़िए, वो आपकी मर्जी, लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा और पढ़ने के साथ-साथ अपना ब्रेन भी यूज करना पड़ेगा कि क्या चीज सही है, क्या चीज गलत है, ये भी आपको खुद ही डिसाइड करना होगा। ठीक है, चलिए खैर, तो variation बहुत जरूरी होता है। Next, natural selection. Natural selection में हमने पूरा मैकेनिज्म समझा कि भाई natural selection क्या है, जिसमें नेचर सेलेक्ट करती है, और इसमें हम evolution को भी जिक्र कर सकते हैं। ठीक है, तो नेचर के अकॉर्डिंग चेंजेस होना बहुत ज़रूरी है। भाई सराउंडिंग में जैसा बदलाव आता है तो आपको भी उसी के अकॉर्डिंग बदलना होगा। तो वीडियोस को देखते रहिए, शुरू से लास्ट तक वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। तो सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।